नमस्कार, मैं लतिका शर्मा kundli tv देख रहे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मेरे साथ बने हुए हैं वैदिक एस्ट्रोलॉजर नरेश कुमार जी। स्वागत करती हूँ नरेश जी का। नमस्कार नरेश जी।
नमस्कार।
दोस्तों, हम चर्चा कर रहे थे गुरु के राशि परिवर्तन के बारे में, यानी कि 12 राशियों पर इस परिवर्तन का क्या असर होगा, इसके बारे में हम नरेश जी से चर्चा कर रहे थे। आज हम बात करेंगे आखिर में जो राशि बचती है, यानी कि मीन राशि के बारे में। लेकिन उससे पहले हम जानते हैं कि ये जो परिवर्तन होने जा रहा है किस दिन और किस समय पर होगा।
देखिए लतिका, 6 अप्रैल 2021 को गुरु का राशि परिवर्तन हो जाएगा।
जी।
इवन इवन मिडनाइट 5 अप्रैल से ही हो जाएगा।
जी।
6 अप्रैल को गुरु जो है वो आ, मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में जाएंगे।
जी।
अठारह बीस जून को गुरु जो है वो वक्री हो जाएंगे।
जी।
वक्री होकर 18 अक्टूबर तक वक्री रहेंगे।
जी।
अपनी वक्र अवस्था में ही 14 सितंबर को ये आ, मकर राशि में आ जाएंगे।
जी।
14 सितंबर को मकर राशि में आने के बाद यहाँ से मार्गी होंगे। मार्गी होकर फिर आ, आएंगे कुंभ राशि में 21 नवंबर को। 21 नवंबर से लेकर 13 अप्रैल तक गुरु जो है वो इसी राशि में गोचर करेंगे, यानी कि अगला एक साल, एक साल एक हफ्ता करीब 13 अप्रैल तक रहेंगे 2022 तक। गुरु जो है वो कुंभ राशि में गोचर करेंगे, दो महीने के लिए यहाँ पर आएंगे, लेकिन ज़्यादा फल जो है वो इस राशि में कुंभ राशि के गोचर का ही देखने को मिलेगा।
जी जी, यानी कि 13 अप्रैल 2022 तक फिर से वो कुंभ राशि में ही रहेंगे। तो चलिए अब जानते हैं मीन राशि वालों के लिए जो सेहत है उसके प्रभाव से ये राशि परिवर्तन कैसा रहेगा।
देखिए लतिका, पहली बात तो यह है कि जो गुरु है वो इस राशि के मालिक होते हैं।
जी।
धनु और मीन राशि गुरु की अपनी राशियां हैं।
जी।
इस राशि के मालिक का बारहवें जाना अच्छा नहीं।
जी।
छः आठ बारह में वैसे भी कोई ग्रह अच्छा नहीं होता, लेकिन बारहवें जाना ग्रह का अच्छा नहीं होता, तो ये स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है।
जी। जी।
लेकिन यदि हम सेहत की बात करें, क्योंकि गुरु की दृष्टि बहुत अच्छी होती है, तो गुरु यहाँ पर रहकर छठे भाव को देखेंगे, तो यहाँ पर दिक्कत सेहत को लेकर तो कोई नहीं आ रही।
जी।
अष्टम को भी देखेंगे, अष्टम एक्टिवेट हो रहा है। उसका कारण यह है कि शनि यहाँ से ऑलरेडी दसवीं दृष्टि से अष्टम को देख रहे हैं। ये साइन पूरे तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा। ये लंबी बीमारी का भाव होता है।
जी।
यहाँ से मेजर लॉस देखा जाता है, यहाँ से छुपा हुआ धन देखा जाता है, यहाँ से रिसर्च देखी जाती है।
जी।
तो इस भाव की एक्टिवेशन अच्छी नहीं है। इसका मतलब यह है कि गाड़ी को ड्राइव करते वक्त ध्यान रखना है। यदि कोई छोटी मोटी दिक्कत आती है तो उसको लेकर लापरवाही नहीं बरतनी है।
जी।
यदि आपने लापरवाही बरती यहाँ पर छोटी मोटी दिक्कत पर, तो ये भाव जो है वो एक्टिवेट है, वो बीमारी को लंबा खींच देगा।
जी।
यदि कोई बीपी की का इशू आता है थोड़ा बहुत, या शुगर का थोड़ा बहुत इशू आता है, तो उसको सीरियसली लीजिएगा, गंभीरता से लीजिएगा, नहीं तो यहाँ पर दिक्कत बढ़ सकती है आपको।
जी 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 जी, यानी कि सेहत के मामले में आपको थोड़ा सा संभल कर चलने की ज़रूरत है। तो चलिए अब जानते हैं रिलेशनशिप के मामले में ये परिवर्तन कैसा रहेगा मीन राशि वालों के लिए।
देखिए, यहाँ पर जब लगन में गुरु थे तो सारी चीज़ें सॉरी यहाँ पर गुरु थे तो सारी चीज़ें ठीक थी।
जी।
यहाँ से गुरु की दृष्टि पड़ रही थी सीधा यहाँ पर, ये भाव होता है रिलेशनशिप का भाव, यहाँ से अफेयर देखा जाता है, यहाँ से रिश्ता देखा जाता है।
जी।
यहाँ पर गुरु की दृष्टि पड़ रही थी सप्तम पर, यहाँ से पति पत्नी का संबंध देखा जाता है, पार्टनरशिप देखी जाती है।
जी।
तो ये दृष्टि अब यहाँ से हट गई है। तो यहाँ से लगन से बारहवें जाने का मतलब है कि गुरु अब यहाँ देखेंगे, माँ के साथ जो यदि कोई संबंध में विच्छेद था या कोई दिक्कत आ रही थी तो वहाँ पर स्थिति जरूर जो है वो बेटर हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी स्थिति में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि लगन का मालिक बारहवें जब चला जाता है तो बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति नहीं रहती है।
जी। जी।
हालांकि दृष्टि गुरु की अच्छी ही रहती है, लेकिन चूंकि लगन का मालिक बारहवें हैं तो खुद व्यक्ति खुद जो है वो सेटिस्फेक्शन में नहीं रहता, थोड़ा सा इरिटेट रहता है, उसका असर जो है वो रिलेशनशिप के ऊपर पड़ता है।
जी।
तो गुरु की दृष्टि खैर किसी ऐसे अच्छे ऐसे भाव में नहीं जाएगी जहाँ पर रिलेशनशिप का कोई लेना देना है। खासतौर पर सिर्फ एक यदि हम बात करें माँ की, तो माँ के साथ यदि जिनका रिलेशन ठीक नहीं चल रहा था तो वो रिलेशन ठीक हो रहेगा।
जी।
अदरवाइज पत्नी के साथ और प्रेमिका के साथ संबंधों की जहाँ तक बात है तो आपको थोड़ा सा संभल कर ही चलना होगा।
जी जी जी। तो थोड़ा सा संभल कर रिश्तों में चलने की जरूरत है। आगे हम बात करेंगे बिजनेस और व्यापारियों के लिए ये राशि परिवर्तन कैसा रहेगा।
देखिए लतिका, इस भाव का मालिक भी गुरु है, ये कर्म का भाव है, ये लगन है।
जी। जी। जी।
तो इस इस भाव का मालिक बारहवें जाना, दो इंडिकेशन है इसके। एक तो यह है कि यदि आपका काम विदेश से संबंधित है या विदेश में जाकर काम करना चाहते हैं या इनकम का सोर्स कहीं बाहर से आ रहा है, तो ऐसी स्थिति बन सकती है कि इनकम का सोर्स बाहर, क्योंकि ये बाहर चला गया, बाहर में चला गया।
जी। जी।
वैसे बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता लगन के मालिक का बारहवें चला जाना, कर्म स्थान के मालिक का बारहवें, लेकिन क्योंकि बारहवां घर अब्रोड का है, विदेश का है, यहाँ से काफ़ी अपॉर्चुनिटी आती है, तो इस राशि के जातकों के लिए विदेश से अपॉर्चुनिटी का एक योग बनता है। लेकिन जिनका काम विदेश से संबंधित नहीं है, वहाँ पर उनको लेकर थोड़ी सी दिक्कत वाली स्थिति जरूर हो सकती है, क्योंकि गुरु का जो ट्रांजिट है वो बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है।
जी।
विदेश का मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ क्योंकि ये भाव जो होता है ये जलीय यात्रा का भाव होता है, आठ, आठवां भाव। तो यहाँ पर भी गुरु की दृष्टि है, कर्म का मालिक, और यहाँ पर भी देख, कर्म का मालिक खुद बाहर में चला गया, यहाँ से देख रहा है, यहाँ पर देख रहा है।
जी।
तो जो लोग विदेश जाना चाहते हैं अर्निंग के लिए, जिनका विदेश से संबंध है, उनके लिए तो अच्छा है, अदरवाइज ये कर्म के लिए बहुत अच्छा नहीं है बाहर में चलना।
जी जी जी। यानी कि थोड़ा सा संभल कर मीन राशि वालों को चलने की जरूरत है। तो चलिए अब जानते हैं उपाय हमें नरेश जी क्या बताते हैं मीन राशि वालों के लिए।
देखिए, उपाय से पहले एक बात यह है कि क्योंकि गुरु दो घरों के मालिक हैं यहाँ पर, तो खासतौर पर जिनकी कुंडली में महादशा या अंतर्दशा चल रही है गुरु की, वो आ, खा, अपना खास तौर पर ध्यान रखें, सेहत का खास तौर पर ध्यान रखें, क्योंकि लगन के मालिक का अंतर्दशा में बार में चले जाना भी अच्छा नहीं है।
जी। जी। जी।
तो यदि आपने कोई उपाय करना है गुरु का, यदि महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो पुखराज पहना जा सकता है। इस राशि के लिए पुखराज आप पहन सकते हैं।
जी।
क्योंकि दोनों केंद्रों के मालिक हैं, कर्म के मालिक भी हैं, लगन के मालिक भी हैं। लगन मजबूत होगा तो अच्छा होगा। स्टोन वैसे ज़्यादा रिकमेंड नहीं किया जाता, लेकिन चूंकि लगन के मालिक हैं और कर्म स्थान के मालिक हैं तो पुखराज एक पहन सकते हैं आप।
जी जी जी।
गुरु का जो दूसरा उपाय है, हल्दी वाला दूध आप कंज्यूम करिए। रात को सोते वक्त यदि आप दूध पीते हैं तो उसमें हल्दी डाल लीजिए, वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जो आपके घर के कपड़े हैं या जो पर्दे हैं वो थोड़ा उनमें थोड़ी सी येलो शेड दे दीजिए या क्रीमी शेड आ जाएगा तो वो आपके लिए गुरु की जो है वो ताकत बढ़ाने वाला होता है। गुरु अच्छा होता है ऐसी चीज़ों से।
जी।
गुरु का सम्मान जरूर करिए, जहाँ पर जहाँ पर भी टीचर मिल, मिलते हैं उनको रिस्पेक्ट करिए, बुजुर्गों का सम्मान करिए, उससे गुरु अच्छे होते हैं। फल का पेड़ लगाना गुरु का बहुत अच्छा उपाय है इस लगन के लिए खास तौर पर, क्योंकि लगन के मालिक ही गुरु हैं। जैसे जैसे पेड़ फलेगा वैसे वैसे आप फलेंगे। तो गुरु के ये छोटे छोटे उपाय हैं जो किए जा सकते हैं आसानी से।
जी।
गुरु के मंत्र पढ़े जा सकते हैं, बृहस्पति के मंत्र आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे, कहीं पर भी आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं या पंचांग में भी आपको मिल जाएंगे।
जी।
गुरु के मंत्र पढ़िए, वो आपके लिए बहुत अच्छा है।
तो जैसे गुरु का गुरु को ठीक रखने के लिए नरेश जी, क्या हाँ ये मीन राशि वाले लोग व्रत भी रख सकते हैं?
बिल्कुल, व्रत, गुरु का व्रत रखा जा सकता है।
जी।
उसके दो कारण हैं। एक तो यह है कि गुरु गुरुदेव प्रसन्न होते हैं, दूसरा यह है कि आपकी बॉडी के ऊपर उसका बड़ा पॉजिटिव असर पड़ता है।
जी बिल्कुल।
तो गुरु से संबंधित जितने भी पार्ट हैं बॉडी के वो वो ठीक रहते हैं।
जी।
अदरवाइज भी आप महीने में एक दिन या पंद्रह दिन में एक बार व्रत रखते हैं तो आपके स्टमक को रेस्ट मिलता है।
जी।
वो साइंटिफिकली प्रूवन है।
जी।
यदि आप स्टमक को रेस्ट देते हैं, व्रत रखते हैं, फलों का सेवन करते हैं, अनाज छोड़कर फलों का सेवन करते हैं, तो आप वो आपका स्टमक जो है वो वो ठीक रहता है।
जी। तो दोस्तों, हमने चर्चा की है मीन राशि के बारे में, यानी कि हमने शुरू से लेकर एंड तक यानी कि 12 राशियों के बारे में आपको बताया है कि गुरु का राशि परिवर्तन 12 राशियों के लिए कैसा रहने वाला है। ऐसे ही और और ग्रहों के परिवर्तन को लेकर हम आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहें हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल kundli tv पर। धन्यवाद।
नमस्कार।